कि या मैं हलो स्टूडेंश तो आप लोग का सेकेंड चैप्टर खताम जे था और आप लोगि कई बुक में कोई भी चैप्टर में कोई साने वि Boston नई देहे विए तो मैं आप लोगों कोई ब CBS transaction निकाार के आप लोगों सबनाने देरही हूं ठीक यह तो मैंने पिछले वीडियो में आप लोग को ये question answer बनाने दिया था ठीक है तो आप लोग इसे solve किये होगे आज इसका हम लोग answer देखते हैं तो first question था write the name of main part of computer computer के जो main parts है उसके नाम लिखने थे तो there are four main parts of computer computer के four main parts होते हैं वो मैं आप लोग को बहुत बार बता चुकी हूं one class में हो आप लोग तो आप लोग को मैंने पिछले करी वीडियो में भी बताया कि हमारे computer के जो है four main parts होते हैं ठीक है monitor CPU keyboard और mouse ठीक है फिस second था which part of computer is known as brain of computer concept part of computer को brain of computer कहा जाता है तो CPU is known as brain of computer CPU को brain of computer बोला जाता है अब क्यों बोला जाता है क्योंकि जैसे हम लोग का सारा काम हम लोग का brain करता है उसी तरीके से computer में सारा काम CPU ही करता है इसलिए उसे brain of computer बोला जाता है ठीक है फिर third question है how many keys there are in a keyboard तो there are 104 keys in a keyboard keyboard में कितने keys होता है तो 104 keys होता है ठीक है बट अगर आप लोग जो हम लोग normal keyboard आप लोग जो यूज़ करते उसमें 104 होते है ठीक है ऐसे बाकिसारे keyboard में 101 होते है ठीक है फिर है but is clicking to click किसे बोलते हैं तो mouse को click करना एक बार click करना उसे हम लोग clicking बोलते है ठीक है तो pressing the mouse button mouse के कोई भी button left या right को अगर हम लोग एक बार दबाते हैं तो उसे क्या बोलते है clicking बोलते है pressing the mouse button is called clicking ठीक है फिर है what is the use of monitor तो मैंने बहुत बार बटाए कि monitor का क्या use है ठीक है तो monitor is used to display the work done on a computer monitor का क्या काम है तो वह आप लोग को computer पर जो भी काम होता है उसे करके अगर computer में जो भी काम होता है वह हो जाता है तो हम लोग कहां देख पाते हैं monitor पर देख पाते हैं तो monitor का यह यूज है कि वह हम लोग को सारा चीज दिखाता है कि क्या वर्थ हुआ नहीं हुआ ठीक है तो यह सारे हो गएं आप लोग इसे याद कर लोगे ठीक है